Most important adjustment of dissolution. Most important important most important adjustment of dissolution. REALISATION EXPENSES. बहुत ही मजेदार, बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट, मतलब ये इकलौती एडजस्टमेंट है जिसमें पूरा क्वेश्चन बन सकता है। नॉर्मली बाकी सारी एडजस्टमेंट्स एक बड़े क्वेश्चन का पार्ट होंगे, ये भी पार्ट हो सकती है, बट इस पे अलग से पूरा क्वेश्चन बन सकता है मल्टीपल केसेस का। क्या होते हैं सर ये REALISATION EXPENSES? Dissolution हो रहा है, लंबा चौड़ा प्रोसेस है, सारे एसेट्स बेचने पड़ेंगे, सारी लाइबिलिटीज पे ऑफ करनी पड़ेंगी, तो एक प्रोसेस है, एक प्रोसेस है, टाइम टेकिंग प्रोसेस है, उस पर खर्चा हो सकता है, हो सकता है हमें वैल्यूअर्स अपॉइंट करने पड़े, कुछ भी हो सकता है, सामान इधर से उधर करना है, there may be some expenses. तो कुछ नहीं, सिर्फ REALISATION EXPENSES के नाम से ही दिए होंगे। तो expenses incurred at the time of dissolution, expenses incurred in dissolving the firm, क्या है ये? REALISATION EXPENSES है। किसकी लायबिलिटी है भाई? फर्म की लायबिलिटी। दो सिनेरियोज हो सकते हैं, एक कि ये फर्म की लायबिलिटी है, firm is suppose to bear these expenses, और एक कि ये किसी पार्टनर की लायबिलिटी है। सर पार्टनर की लायबिलिटी क्यों होगी, देखेंगे अभी, बट मैं बता रहा हूँ दो केसेस हो सकते हैं, एक कि ये फर्म की लायबिलिटी है, दूसरा कि ये पार्टनर की लायबिलिटी। पहले फर्म की लायबिलिटी मानते हैं कि REALISATION EXPENSES हुए पांच हजार, पचास हजार, irrespective of the amount. Who was supposed to bear these expenses? The firm was supposed to bear these expenses. तो फर्म का खर्चा था। अब दो सिनेरियोज हो सकते हैं, पे किसने करा, पे करना किसको चाहिए था? फर्म को। पे किया किसने? फर्म ने। तो case one, when the expenses, REALISATION EXPENSES are to be borne by the firm, तो मतलब who is liable to pay these expenses? Firm. Firm is liable to pay. Pay किसने करे? फर्म ने पे करे। तो फर्म का खर्चा फर्म ने पे किया, एंट्री हो जाएगी REALISATION account debited to cash और बैंक। REALISATION का नेचर क्या है? नॉमिनल, डेबिट ऑल एक्सपेंसेस, तो REALISATION account debited to cash और bank. REALISATION EXPENSES paid by the firm. Firm को पे करने चाहिए थे, अगर किसी पार्टनर ने पे कर दिए, liability of the firm paid by a partner, तो जैसे लायबिलिटी नॉर्मल क्रेडिटर्स की आउटस्टैंडिंग एक्सपेंसेस की पेमेंट अगर पार्टनर कर देता था तो एंट्री होती थी REALISATION to partners capital account, exactly same हो जाएगी। If the expenses were to be borne by the firm and they are paid by a partner, it means liability of the firm is being paid by a partner. तो जर्नल एंट्री क्या हो जाएगी? REALISATION account debited to Partners capital account. Realisation account debited to partners capital account. कोई भी doubt? Case 1, realisation expenses were to be borne by the firm. Borne by the firm, paid by the firm, realisation to cash or bank. Borne by the firm, paid by the partner, realisation to partners capital. Case 2, expenses were to be borne by a partner. Sir ऐसा कैसे हो सकता है? अरे क्वेश्चन में अगर स्पेसिफिक इंस्ट्रक्शन आ गई कि the realisation expenses are to be borne by A, A was supposed to, supposed to pay these expenses, supposed to मतलब he, he has to bear these expenses. तो अगर बोल दिया स्पेशल इंस्ट्रक्शन आ गई स्पेसिफिक, तो उनसे थोड़ी ना पूछ सकता है क्यों, वो आएगा अभी, हो सकता है हम उसको कमीशन दे रहे हो, हो सकता है हम रेम्यूनरेशन दे रहे हो, बट वो एक अलग पॉइंट हो गया। जब क्वेश्चन में इंस्ट्रक्शन आ गई, क्वेश्चन में इंस्ट्रक्शन आ गई that the partner is supposed to bear these expenses, partner is supposed to bear these expenses. Now if a partner is supposed to bear these expenses, मतलब ये पार्टनर की पर्सनल लायबिलिटी है। Now they have become private debts of the partner, उसके अपने पर्सनल EXPENSES मान लिए जाएँगे अगर स्पेसिफिकली इंस्ट्रक्शंस दे रखी हैं। Expenses on realisation are to be borne by a partner, borne मतलब ये उसकी लायबिलिटी है, ये उसका पर्सनल एक्सपेंस माना जाएगा। आपका पर्सनल एक्सपेंस आपने पे कर दिया तो फर्म को क्या, फर्म को इससे कोई, ऐसे तो आप पता नहीं कितने कितने अपने पर्सनल EXPENSES पे करते होंगे, उससे फर्म को कोई लेना देना नहीं है। उस सिनेरियो में क्या होगा, फर्म की बुक्स बना रहे हैं ना हम, तो नो एंट्री। किस सिनेरियो में, केस 2, REALISATION EXPENSES किसको बेयर करने थे, borne by a partner, paid by a partner. Partner को बेयर करने चाहिए थे, पार्टनर ने ही पे कर दिए। It means a personal liability of a partner is being paid by a partner only. No entry, no entry. Paid by the firm, paid by the firm, liability of the firm, liability of the partner. Partner की लायबिलिटी थी ना, केस ही वही कर रहे हैं कि partner was supposed to bear these expenses. Partner को पे करने चाहिए थे, अगर फर्म ने पे कर दिए तो फर्म ने पार्टनर की लायबिलिटी पे कर दी, तो फर्म पार्टनर से वो पैसे रिकवर करेगी, फर्म पार्टनर से वो पैसे रिकवर करेगी। तो बेसिकली फर्म का पैसा यूज हुआ है आपकी लायबिलिटी पे करने के लिए। It will be treated like your drawings, it will be treated like your drawings कि आपने business का पैसा यूज किया अपने पर्सनल EXPENSES मीट करने के लिए। तो पेमेंट तो हो गई फर्म से, फर्म किससे रिकवर करेगी, पार्टनर से। तो एंट्री क्या हो जाएगी, partners capital account debited to cash और बैंक।
It means personal liability of a partner is being paid by the firm. The firm will recover this money from the partner by debiting his capital account. Firm के तो पैसे गए, फर्म का एक्सपेंस नहीं है, तो REALISATION ACCOUNT डेबिट नहीं होगा। आपका पर्सनल एक्सपेंस है, फर्म आपसे रिकवर करेगी। REALISATION ACCOUNT is not debited because it is not an expense for the firm. कोई डाउट? तो फर्म को बेयर करने हैं केस वन, पार्टनर को बेयर करने हैं केस टू। अगर कुछ स्पेसिफाइड नहीं है क्वेश्चन में कि कौन बेयर करेगा, बस लिखा हुआ है REALISATION EXPENSES amounted to ten thousand. If nothing is specified the firm is supposed to bear these expenses. किसकी लायबिलिटी है ये? फर्म की। किसकी लायबिलिटी है ये? फर्म। अगर कुछ स्पेसिफाइड नहीं है तो। क्लियर? कभी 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 ऐसा हो सकता है कि हम पार्टनर को कोई, ये बता दिया मैंने आपको, if nothing is mentioned REALISATION EXPENSES are treated as a liability of the firm. कभी कभी हो सकता है कि हम पार्टनर को कमीशन दे रहे हो, रेम्यूनरेशन दे रहे हो, कह रहे किस चीज की, कह रहे यार प्लीज आप ये डिसोल्यूशन का प्रोसेस देख लेना, आपको कमीशन देंगे, अब आपको रेम्यूनरेशन देंगे, इतने पैसे देंगे, आप एक सर्विस रेंडर कर रहे हो, छोटा काम नहीं है डिसोल्यूशन करवाना, पूरा प्रोसेस आप देख लेना, आपको इतनी कमीशन देंगे। किसका एक्सपेंस है ये? फर्म का। किसको पैसे मिल रहे हैं? पार्टनर की इनकम है, आपकी इनकम है, कैपिटल बढ़ जाएगी या कम हो जाएगी? Correct. It is a non cash transaction, आपके कैपिटल में उतने पैसे ऐड कर दिए जाते हैं। पैसे तो अभी देने ही है, अभी नॉन कैश है, कैपिटल उतने से बढ़ जाएगी, अभी सेटल करनी है मैंने आपकी कैपिटल, तो एंट्री क्या हो जाएगी? REALISATION ACCOUNT debited to partners capital, REALISATION to partners capital. Commission की एंट्री यही, फर्म का एक्सपेंस है, ओनर की, पार्टनर की इनकम। एक बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट, हम पार्टनर को रेम्यूनरेशन या कमीशन दे रहे हैं, इसका मतलब ये नहीं है कि अब REALISATION EXPENSES पार्टनर को ही बेयर करने पड़ेंगे, इसका ये बिल्कुल भी मतलब नहीं है। ऐसा हो गया ना कि तो सर ये हो गया ना, अब हम अगर उसको कमीशन दे रहे हैं तो फ-, कौन बेयर करेगा REALISATION EXPENSES? पार्टनर। नो, पार्टनर तब तक बेयर, आप एक सर्विस रेंडर कर रहे हो, आप एक्स्ट्रा टाइम निकाल के ये सब काम करोगे तो जरूरी नहीं है, हो सकता है वो हमारे आपस में अग्रीमेंट पे डिपेंड करेगा। अगर तो ऐसा लिखा है the partner was given commission और remuneration and he was to bear the expenses, तो, तो हमने आपस में डिसाइड करा ना कि मैं आपको कमीशन दे रहा हूँ भाई साहब, आपको बेयर करने हैं। लेकिन अगर कुछ स्पेसिफाइड नहीं है, कमीशन दे रहे हैं बट ये स्पेसिफाइड नहीं है कि who will bear the expenses, तो who will bear the expenses? Firm. Partner तब तक बेयर नहीं करेगा जब तक क्वेश्चन में स्पेसिफिकली मेंशन ना हो। Paying commission to a partner does not imply that a partner will bear the realization expenses. Realization expenses will be borne by the partner only and only if it is specifically mentioned in the question. इसी के साथ ट्रीटमेंट ऑफ REALISATION EXPENSES समाप्त हुई। Sir once more, okay.